साथियों, स्वागत है आपका self study classes with Sumit Jain YouTube channel में। तो साथियों, स्टार्ट हो चुका है आज का सेशन। सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक कर देंगे, ठीक है। और दोस्तों, अब हम पढ़ने वाले हिंदी साहित्य को बहुत मस्ती तरीके से पढ़ना है, है ना। और जिन भी साथियों ने अभी तक सेल्फ स्टडी क्लासेस का ऐप डाउनलोड नहीं किया है, वो सेल्फ स्टडी क्लासेस का ऐप जरूर डाउनलोड कर लें, ठीक है। ये चतुर्थ बैच स्टार्ट हो रहा है दोस्तों एक जुलाई से। तो जिन भी साथियों को चतुर्थ बैच में स्टार्ट दोस्तों एडमिशन लेना है और बहुत अच्छे से तैयारी करना है, तो मात्र ग्यारह सौ निन्यानवे रुपए में दोस्तों इसमें तैयारी कर सकते हैं, जिसमें आपका हिंदी व्याकरण, हिंदी साहित्य, विस्तृत अध्ययन प्लस दोस्तों टेस्ट प्लस ट्रिक और दोस्तों डाउट्स क्लियर, लाइव क्लास है, है ना, ये सारी चीजें यहां पर मिलने वाली हैं। तो आपको बहुत सारी चीजें आपको नहीं लगानी है, सिर्फ क्या करनी है दोस्तों, यहां पर आ जाना है और सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप को डाउनलोड करना है, ठीक है। और दोस्तों आपको पता होगा कि हर संडे, है ना, रविवार और गुरुवार को, रविवार और गुरुवार को एक फ्री टेस्ट सीरीज लॉन्च की गई है, जिसमें सभी लोग दोस्तों टेस्ट लगा दे हैं, जिसका नाम है ट्वेंटी ट्वेंटी टेस्ट सीरीज, ठीक है। ये सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप पर बिल्कुल फ्री में होती है, ठीक है। तो बहुत बढ़िया, तो आप सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप को डाउनलोड करके इस ट्वेंटी ट्वेंटी टेस्ट सीरीज में भाग ले सकते हैं दोस्तों। और निचोड़ क्लासेस स्टार्ट होने वाली हैं पेड कोर्स में। पेड कोर्स में इक्कीस जून से निचोड़ क्लासेस स्टार्ट होने वाली हैं, यानी कि हिंदी साहित्य में क्या पूछा जाता है वो स्टार्ट होने वाला है, ठीक है। तो दोस्तों आपको याद रखना है, ग्यारह सौ निन्यानवे रुपए में इस कोर्स में एडमिशन लेकर के आप अध्ययन बहुत अच्छे से कर सकते हैं। सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, लाइव क्लासें पढ़ सकते हैं, रिकॉर्डेड कोर्स से पढ़ सकते हैं, ठीक है। अब स्टार्ट करते हैं अपना आज का ये सेशन। जिन्होंने अभी तक दोस्तों ऐप डाउनलोड नहीं किया सेल्फ स्टडी क्लासेस का, वो ऐप जरूर डाउनलोड कर लें। आज का प्रश्न आपके सामने है, पृथ्वीराज रासो को आप किस वर्ग में रखेंगे? आपका पहला क्वेश्चन, राजनीतिक महाकाव्य इसे कहेंगे, इसे सांस्कृतिक महाकाव्य कहेंगे, श्रृंगार गाथा कहेंगे, या फिर दोस्तों वीर गाथात्मक काव्य कहेंगे, या वीर गाथा दोस्तों वर्ग में इस काव्य को रखेंगे, इस ग्रंथ को रखेंगे। तो चार विकल्प हैं। आपको पता है, इतना लगभग सभी लोगों को पता है कि सर जो पृथ्वीराज रासो है, ये पृथ्वीराज रासो हिंदी का प्रथम महाकाव्य माना जाता है, सभी लोगों को पता है। इसके रचनाकार कौन है? चंद्रबरदाई। चंद्रबरदाई माने जाते हैं पृथ्वीराज रासो के रचनाकार। ये सारे लोगों को पता है। अब आपको यहां पर जल्दी से उत्तर बताना और आपने बिल्कुल सही आंसर बताया है कि सर पृथ्वीराज रासो को हम जो रखेंगे वो रखेंगे वीर गाथा परक जो तो वीर गाथा परक जो है ग्रंथों में रखेंगे। और आपका उत्तर जो डी नंबर है, डी नंबर वो बिल्कुल सही हो जाएगा, डी आपका राइट आंसर होगा। पृथ्वीराज रासो को हम वीर गाथात्मक ग्रंथ के रूप में दोस्तों रखेंगे और आपका डी बिल्कुल सही हो जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लो, मैथिली में, मैथिली हिंदी में रचित गद्य रचना का नाम बताना है। बताइए मैथिली हिंदी में रचित रचना कौन सी है दोस्तों? वर्ण रत्नाकर, राउल बेल, प्राकृत पैंगलम, पदावली या फिर इनमें से ए और बी। बताइए फटाक से बताइए प्रश्न क्रमांक दो का आंसर। मैथिली हिंदी में रचित गद्य रचना का नाम क्या है? नाम क्या है? फटाक से बताइए। बहुत बढ़िया, पूर्ति अग्रवाल जी। मैथिली हिंदी में रचित गद्य रचना का नाम आपको बताना है। आपका बिल्कुल सही आंसर आपने बताया है, बहुत सारे लोगों ने आंसर आ रहा है, है ना, उत्तर आ रहा है डी नंबर, ठीक है। तो वर्ण रत्नाकर आपको पता है दोस्तों, इसके रचनाकार कौन है? तो आपको पता है, बोले सर हमें वर्ण पढ़ना है काय में? ज्योति में। अच्छा आप पढ़ाई करते हो तो अंधेरे में करते हो कि ज्योति में करते? बोले सर हम ज्योति में करते हैं। तो वर्ण हमें पढ़ना है काय में? ज्योति में। तो वर्ण रत्नाकर के रचनाकार कौन होंगे? ज्योतिरीश्वर ठाकुर, ठीक है। फिर बात आती है पदावली की, तो पदावली भी आपको याद रख लेना है। पदावली के जो रचनाकार हैं वो कौन है? विद्यापति, है ना। और पदावली भी दोस्तों ये काय में है? मैथिली में है, विद्यापति पदावली। तो यहां पर ए और डी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, है ना, जो बहुत सारे लोगों ने बताई है। वर्ण रत्नाकर ज्योतिरीश्वर ठाकुर, पदावली विद्यापति, है ना। याद रख लेना विद्यापति ने कुल मिला के 16 ग्रंथों की रचना की है दोस्तों, है ना। इनको आपको याद रख लेना। दो इन्होंने अवहट्ट में लिखे थे दोस्तों, ठीक है, दो इन्होंने अवहट्ट में लिखे थे और एक मैथिली की इनकी रचना है कौन सी? पदावली। किसकी? विद्यापति की, ठीक है। सभी को पता है इन्हें क्या कहा जाता है? मैथिल कोकिल कहा जाता है, है ना। किसको? विद्यापति को। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, आदिकाल में चरित काव्य सर्वाधिक किस साहित्य में रचे गए? बहुत बढ़िया प्रश्न है, कई बार पूछा जाता है। सभी लोग बताइए जल्दी से, आपको बताना है, तीन का आंसर बताना है सभी लोग। आदिकाल में चरित काव्य सर्वाधिक किस साहित्य में रचे गए हैं? सुबह साढ़े नौ बजे की क्लास प्रीमियर होती है दोस्तों, वो लाइव क्लास नहीं होती है ना। इसी प्रकार से लाइव क्लास अपनी होती है नौ बजे, ठीक है। आदि काल में चरित काव्य सर्वाधिक किस साहित्य में रचे गए? तीन का उत्तर आपको बताना है। जैन साहित्य में, रासो साहित्य में, नाथ साहित्य या फिर सिद्ध साहित्य में। ये तीन का उत्तर आपको बताना है, तीन नंबर का उत्तर आपको बताना है। और बिल्कुल सही आंसर बताया है कि सर्वाधिक चरित साहित्य, जो चरित साहित्य चरित काव्य लिखा गया वो लिखा गया दोस्तों जैन साहित्य में। अब आपको बताना है कि वो कौन सा ऐसा जैन कवि है जिसकी रचना हिंदी की प्रथम रचना कहलाती है। दोस्तों बताइए, हिंदी की प्रथम रचना कहलाती है वो ऐसा कौन सा जैन कवि है जिसके द्वारा रचित, जिसके द्वारा रचित, जल्दी से बताइए फटाफट से, फटाफट सभी लोग लिखेंगे। यहां पर एक गद्य नहीं है, ठीक है, तो जल्दी से बताएं फटाफट से। हाँ वो बिल्कुल सही है। मैथिली में पूछना था, मैथिली में कौन कौन सी रचना है, तो पदावली और वो हो जाएंगी, ठीक है, बिल्कुल। अब आदिकाल में चरित काव्य सर्वाधिक किस साहित्य में रचे गए, जल्दी से बताओ, किस साहित्य में रचे गए? जैन साहित्य में। ये तो आपका हो गया, लेकिन आपने बताया है कि सर वो कवि कौन सा है? देवसेन। वो कवि कौन सा है? देवसेन, ठीक है, देवसेन आपका बिल्कुल सही है। और इन्होंने रचना की थी काय की? श्रावकाचार की। काय की रचना की थी दोस्तों? श्रावकाचार की। कब की थी इन्होंने रचना? 933 ईस्वी में इन्होंने रचना की थी श्रावकाचार की, और ये हिंदी की प्रथम रचना मानी जाती है। कौन सी? श्रावकाचार हिंदी की प्रथम रचना मानी जाती है, जो लगभग सभी लोगों को पता है। अगला क्वेश्चन है, विद्यापति पदावली में किस रस की प्रधानता है, है ना। जो आ, आगे अपन ने क्वेश्चन पढ़ा था वहां पर गद्य नहीं होना था दोस्तों, मात्र मैथिली भाषा में होना था, है ना, कोई बात नहीं, लेकिन आप सुधार लेना। विद्यापति पदावली में किस रस की प्रधानता है, इसको आपको बताना है। बताइए किस रस की प्रधानता है। ऐसे भी क्वेश्चन कई बार आते हैं दोस्तों। विद्यापति की पदावली अपन ने पढ़ा है, विद्यापति की पदावली पढ़ी है, और पदावली जो रचना है ये पदावली मैथिली भाषा में रचना है। किसकी रचना है? विद्यापति जी की, ठीक है। अब यहां पर चार का उत्तर आपको बताना है, तब आपका कौन सा हो जाएगा? विद्यापति की पदावली किस रस की प्रधानता है इसमें? वीर रस की, श्रृंगार रस की, शांत रस, या फिर दोस्तों वात्सल्य रस की। किस रस की प्रधानता है? और आप लोगों ने बिल्कुल सही आंसर बताया है कि सर जो विद्यापति की पदावली रचना है, सबसे बड़ी बात कि ये मैथिली भाषा में है, और दोस्तों ये जो है श्रृंगार प्रधान है। कैसी है? श्रृंगार रस प्रधान है। अब आपको बताना है श्रृंगार रस का स्थायी भाव क्या होता है। जल्दी से बताओ श्रृंगार रस का स्थायी भाव क्या होता है। मैं इसके दो भेद, दो भेद आपको बता दे रहा हूं कि श्रृंगार रस दोस्तों एक तो संयोग श्रृंगार लगभग सभी को पता है, और एक होता है वियोग श्रृंगार, लगभग सभी लोगों को पता है। इस वियोग श्रृंगार को विप्रलंब श्रृंगार भी कहा जाता है, आपको पता होगा, ठीक है। लेकिन दोस्तों एक चीज और याद रखनी है कि आपसे एक क्वेश्चन आता है कि किस रस को रसराज कहा जाता है, तब आपका उत्तर होता है श्रृंगार रस को रसराज कहा जाता है। लेकिन दोस्तों आपको पता है इसे रसराज किसने कहा, ये क्वेश्चन भी कई बार है। श्रृंगार रस को रसराज किसने कहा, श्रृंगार रस का स्थायी भाव क्या होता है? रति, सभी को पता है। लेकिन श्रृंगार रस को रसराज किसने कहा? तो आपको याद रख लेना भोजराज ने। किसने कहा था? भोजराज ने, है ना। तो राज राज आ रहा है, ऐसा क्वेश्चन कई बार आया, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अवधूत मत किसका पर्यायवाची है? जल्दी बताओ। यहां पर वाह है, वाह ओजन का। अवधूत मत किसका पर्यायवाची है बताना है आपको। सभी लोग लाइक जरूर कर देंगे। सिद्ध संप्रदाय, नाथ संप्रदाय, बौद्ध संप्रदाय या फिर सूफी संप्रदाय। आपने दोस्तों नाथ संप्रदाय पढ़ा है और नाथों की संख्या भी पढ़ी है। कितनी होती है नाथों की संख्या? बोले सर नौ होती है नौ नाथों की संख्या तो, है ना, आपने देखा है और आपको पता है दोस्तों कि अवधूत मत किसका पर्यायवाची है। तब आपने बिल्कुल सही आंसर चयन किया है कि सर अवधूत मत की अगर बात करोगे, अवधूत मत की अगर बात करोगे तो जल्दी से उत्तर आना चाहिए फटाफट से सभी लोगों का, है ना, और उत्तर आपका बिल्कुल चले जाएगा दोस्तों नाथ संप्रदाय। नाथ संप्रदाय यानी कि जो टू नंबर है आपका बिल्कुल सही है। नाथों की संख्या नौ है, ठीक है। नाथ संप्रदाय के प्रवर्तक गोरखनाथ माने जाते हैं दोस्तों। कौन माने जाते हैं? गोरखनाथ। लेकिन आपको पता है कहीं कहीं आपको मच्छेंद्रनाथ भी मिल जाता है। गोरखनाथ के गुरु का नाम था दोस्तों मच्छेंद्रनाथ, है ना, इसको भी आपको याद रखना है। तो यहां पर ये चीज आप याद रखेंगे। और अवधूत मत किसका पर्यायवाची है? तो वो है नाथ संप्रदाय का पर्यायवाची। वेरी गुड, बहुत बढ़िया आंसर बता रहे हैं आप लोग, लाइक जरूर करते रहना। और अगला क्वेश्चन है, आदि काल में चरित काव्य किस छंद में लिखे गए? प्रश्न क्रमांक छह का आंसर सीधा सीधा उत्तर आपको बताना है। बताइए आदि काल में चरित काव्य किस छंद में लिखे गए? किस छंद में लिखे गए बताइए। दोहा चौपाई में लिखे गए, सभी लोग बताएंगे। कवित्त, पद या फिर पद्धरी। आदि काल में चरित काव्य किस छंद में लिखे गए, ये आपको चयन करना है। और बताइए, सभी लोग बताएंगे प्रश्न क्रमांक छह का आंसर। छह का आंसर बताना है, क्या हो जाएगा? आदि काल में चरित काव्य किस छंद में लिखे गए, है ना। अगर कभी ऐसी सिचुएशन बनती है दोस्तों तो देखो वो फिर काय पे आयोग पर डिपेंड करेगा कि गोरखनाथ और मच्छेंद्रनाथ में से किसको मानते हैं, है ना। उसके बाद इसके पहले दोस्तों गोरखनाथ को आयोग ने गोरखनाथ को माना था, ए, सॉरी मच्छेंद्रनाथ को माना था नाथ संप्रदाय का प्रवर्तक मच्छेंद्रनाथ को। ये आयोग पर डिपेंड करता है और आपकी ताकत पर कि आप कौन सा सही करवा पाते हो, है ना। आदिकाल में चरित काव्य किस छंद में लिखे गए? तो वो लिखे गए दोस्तों दोहा चौपाई में। कौन से छंद में लिखे गए? दोहा चौपाई छंद में लिखे गए, यानी कि आपका उत्तर एक ही तरफ चला जाता है, एक नंबर चला जाता है। चलो चौपाई की बात आई है तो जल्दी से बताओ चौपाई के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं। फटाक से एक क्वेश्चन यहां से भी आपका बनेगा, चौपाई के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं, फटाफट से आपको बताना है।
जल्दी से बताओ। चौपाई पढ़ते हो आप लोग, बहुत सारी रामायण की चौपाई भी पढ़ते हो। चौपाई के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं, ये आपको चयन करना है। उत्तर क्या हो जाएगा जल्दी से कमेंट में बताएंगे जो लोग जब तक अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं यहां पर कि कौन सा ग्रंथ शिलाओं पर अंकित है। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया दोस्तों। शिलाओं पर अंकित जो ग्रंथ है वो ग्रंथ कौन सा है, फटाक से आपको बताना है। जिन भी साथियों ने self study classes app download नहीं किया वो सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप को जरूर डाउनलोड कर लेंगे, है ना। और अध्ययन अब बहुत अच्छे से तैयारी चालू कर दो दोस्तों, है ना। और जिनको जिन भी साथियों को एडमिशन लेना है, निचोड़ क्लास से पहले एडमिशन आप ले लो। नि-, हिंदी साहित्य की निचोड़ क्लास पूरी 10 दिन की आपकी कंप्लीट होगी, है ना। और यहां पर आपने बताया है कि सर शिलाओं पर अंकित जो कृति है वो कौन सी कृति है, राउल बेल है। कौन सी कृति है, राउल बेल। बेल याद रख लेना, बोले शिलाओं पर ये अंकित कृति है, इस पर बेल ही बेल चढ़ गए। आपने देखा होगा बौलार चढ़ती, बौलार, बोले बेल चढ़ गई, तो है ना। तो बेल याद रख लेना, राउल बेल शिलांकित कृति है। इसके रचयिता कौन है, तो जल्दी से आपको बताना है राउल बेल के रचनाकार कौन है। और बिल्कुल सही आंसर है रोड़ा कवि, रोड़ा कवि माने जाते हैं। आपने बिल्कुल सही आंसर बताया है, क्योंकि बोले बेल, बेल के रास्ते में बोले हम रोड़ा नहीं बनना, अपन बोलते हैं ना कि हम रोड़ा नहीं बनते किसी के रास्ते में, है ना। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी रासो शब्द की उत्पत्ति किस शब्द से मानते हैं? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी रासो शब्द की उत्पत्ति किस शब्द से मानते हैं? सभी लोग बताएंगे, फटाक से बताएंगे। उसी कोर्स में जो आप कोर्स में एडमिशन लेंगे उसी कोर्स में निचोड़ क्लासें होंगी दोस्तों, अलग से कोर्स नहीं है निचोड़ क्लास का, उसी कोर्स में आपका होगा। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी रासो, सभी लोग बताएंगे उत्तर क्या हो जाएगा, है ना। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी रासो शब्द की उत्पत्ति किस शब्द से मानते हैं? रसायन से मानते, रासक से मानते, रास से मानते या फिर रसिक से मानते, है ना। तो यहां पर मैंने बहुत अच्छे से आपको समझाया है दोस्तों और पढ़ाया है विस्तृत अध्ययन में कि यहां से क्वेश्चन पूछा ही जाता है कि आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी की अगर बात करें तो इन्होंने रासो शब्द की उत्पत्ति जो मानी है वो मानी है रासक से। रासक से यानी कि आपका जो विकल्प नंबर बी है रासक, वो बिल्कुल सही हो जाएगा। रासक सभी लोगों ने बताया है, बहुत बढ़िया आंसर। यहां पर आ जाते अगले, श्रावकाचार का रचना काल क्या है? श्रावकाचार का रचना काल क्या है? ये श्रावकाचार वही रचना है दोस्तों, आपको पता होगा कि जिसे हिंदी, जिसे हिंदी की प्रथम रचना मानी जाती है, प्रथम रचना मानी जाती है हिंदी की किसे? श्रावकाचार को। अब श्रावकाचार का रचना काल आपसे अगर पूछा गया, इसके रचनाकार कौन है? देवसेन। बोले श्रावक देव, श्रावक, है ना। श्रावक देव, श्रावक देव याद रखते ना, श्रावक देव क्या याद रखोगे? श्रावक देव। तो श्रावक से श्रावकाचार और देव से देव, ठीक है। अब आपको बताना श्रावकाचार का रचना काल क्या है। रचना काल 900 ईस्वी है, 920 ईस्वी है, 923 या 933 ईस्वी। आपको क्या करना है दोस्तों, self study classes app download करना है प्ले स्टोर में, जहां पर बहुत सारी फ्री मटेरियल भी आपके लिए मिलता है, तो पेड क्लासें भी आपके लिए उपलब्ध हैं। जैसा भी आपको पढ़ना है सभी प्रकार की हैं। आंसर बिल्कुल सही 4 नंबर, यानी कि 933 ईस्वी, 933 ईस्वी आपका बिल्कुल सही हो जाता है। यहां पर, यहां पर आ जाओ दोस्तों, चार्ल्स इलियट, चार्ल्स इलियट ने इनमें से किस ग्रंथ का प्रकाशन करवाया था? किस ग्रंथ का प्रकाशित करवाया था दोस्तों चार्ल्स इलियट? बताइए। चार्ल्स इलियट ने, सभी लोग बताना है आपको, चार्ल्स इलियट ने इनमें से किस ग्रंथ का प्रकाशन करवाया? परमाल रासो का करवाया, आलाखंड का करवाया, है ना, पृथ्वीराज रासो या फिर बीसल देव रासो का करवाया? बताइए, सभी लोग बताएंगे किस नाम से करवाया था। हाँ, ये सभी के लिए है। देखो, आप जूनियर की तैयारी कर रहे हैं तो आपको पता होनी चाहिए कि हम क्या पढ़ रहे हैं, है ना, और किस प्रकार से पढ़ रहे हैं, तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। अब आपको यहां पर चयन करना है कि चार्ल्स इलियट ने इनमें से किस ग्रंथ का प्रकाशन करवाया, ठीक है। तब आपका उत्तर हो जाएगा दोस्तों, सभी लोगों को पता है कि सर जिस नाम से इन्होंने ग्रंथ का प्रकाशन करवाया था वो ग्रंथ कौन सा था? वो ग्रंथ था दोस्तों, कौन सा था ग्रंथ? जल्दी से चयन कर लो एक बार, बहुत बढ़िया, है ना, बिल्कुल सही आंसर आया सभी लोगों का। क्या आया है? बोले सर ये आलाखंड इसका सही होगा, आलाखंड नाम से इन्होंने करवाया था, है ना, इसको आपको याद रख लेना। यहां पर आपका बी नंबर उत्तर जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। इसका दूसरा नाम परमाल रासो भी है दोस्तों, आलाखंड का परमाल रासो, ठीक है। तो इनको आपको याद रख लेना, दोनों ऑप्शन यहां पर हो गए हैं, ठीक है। फिलहाल आपको बी नंबर लगाना, ठीक है। ये परमाल रासो, आलाखंड को परमाल रासो भी बोला जाता है, ठीक है, वेरी गुड। अगला क्वेश्चन यहां पर बताना है, पृथ्वीराज रासो के विषय में कौन सी धारणा अधिक उपयुक्त है? पृथ्वीराज रासो आपने ग्रंथ पढ़ा है तो जल्दी से बताइए, पृथ्वीराज रासो के विषय में कौन सी धारणा अधिक उपयुक्त है? प्रामाणिक है, अप्रमाणिक है, अर्ध प्रमाणिक या जाली ग्रंथ? मैं बता रहा हूं बहुत सारे लोग तो इसी में कंफ्यूज होते हैं। मैं सबसे पहले आप लोगों को एक चीज बताता हूं कि जब आप लोग पढ़ाई स्टार्ट करते हो तो सबसे पहले एक घंटा इसलिए इसके लिए दो कि हमें क्या पढ़ना है, और हमें क्या नहीं पढ़ना है, है ना। जहां आप लोगों ने देखा कि ये आ रहा है वहीं चले गए, जहां यहां देखा तो यहां की क्लास अटेंड कर ली, वहां की देखी तो वहां की क्लास अटेंड कर ली। सबसे पहले आप खुद डिसाइड करो। इतने तो आप लोग सभी बहुत अच्छे हैं, माइंडेड हैं, पेपर का एग्जाम दे रहे हैं, है ना, इतना तो आप लोग जानते हैं। सिलेबस चेक करके उठाओ हमें क्या पढ़ना है और हमें क्या नहीं पढ़ना है, ये सबसे पहले डिसाइड करो, है ना। और जो ये डिसाइड नहीं कर पाते वो आगे कैसे बढ़ेंगे। मैं यही सोचता हूं आप लोगों को कि सबसे पहले आपको पता तो होना चाहिए कि हमें क्या पढ़ना है, है ना। और पृथ्वीराज रासो के विषय में कौन सी धारणा अधिक उपयुक्त है, ये धारणा अधिक उपयुक्त है कि सर इस जो है थ्री नंबर वो आपका बिल्कुल सही है कि ये अर्ध प्रमाणिक मानी जाती है। कौन सी मानी जाती है? अर्ध प्रमाणिक, है ना। ये सबसे ज्यादा उपयुक्त है। कई विद्वानों ने इसे प्रमाणिक माना, कई विद्वानों ने इसे अप्रमाणिक माना, ठीक है। तो इनको आपको याद रख लेना। और अर्ध प्रमाणिक यानी कि तीन नंबर आपका बिल्कुल सही है। इनमें से किस रासो काव्य में श्रृंगार रस की प्रधानता है? किस रासो काव्य में श्रृंगार रस की प्रधानता है? जल्दी से आपको जल्दी बताना है, सभी लोग बताएंगे। पृथ्वीराज रासो, है ना, या फिर दोस्तों परमाल रासो, बीसल देव रासो, या फिर हमीर रासो। इनमें से किस रासो काव्य में श्रृंगार की प्रधानता है? श्रृंगार की प्रधानता किसमें है, ये आपको चयन करना। प्रश्न क्रमांक 12 का उत्तर आपको बताना है। बताइए किसमें है श्रृंगार की प्रधानता? जब भी लोग बताएं उत्तर आपका क्या हो जाएगा। श्रृंगार की प्रधानता आपको चयन करना है। और सभी लोगों को पता है कि सर अगर श्रृंगार की प्रधानता की बात करोगे तो वो उत्तर हो जाएगा बीसल देवरासो। कई बार बीसल देवरासो याद रख लेना दोस्तों, रामचंद्र शुक्ल ने 12 प्रमाणिक ग्रंथ माने। 12 प्रमाणिक ग्रंथों में दोस्तों 12 प्रमाणिक ग्रंथों के आधार पर इन्होंने आदिकाल का नाम वीर गाथा काल नाम दिया था, है ना। और वीर गाथा काल नाम का दोस्तों विरोध हुआ और आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने इसका नाम आदिकाल दिया। आदिकाल दिया तो दोस्तों आपको पता है आदिकाल ही सबसे उपयुक्त माना गया, लेकिन आपको पता होनी चाहिए कि बीसल देव के रचनाकार कौन है। जल्दी से बताइए, बीसल देव के रचनाकार कई बार पूछा गया है। बीसल देव ये श्रृंगारिक रचना है, लेकिन नरपति नाल आपको याद रख लेना, बीसल देव रासो, है ना, बीसल देव रासो नरपति, नरपति बोले सर 20 नहीं होते, कितने नहीं होते? 20 नहीं होते नरपति, है ना, है ना। तो याद रख लेना बीसल देव रासो नरपति नाल रासो, सॉरी नरपति नाल याद रख लेना। परमाल रासो तो आपको पता ही है दोस्तों, परमाल रासो जगनिक, बोले परमाल यानी दूसरों का माल, दूसरों की सामग्री अगर चुराना है तो क्या करोगे, है ना, याद रख लेना।
तो याद रख लेना, टू नंबर आपका परमाल रासो, बिल्कुल परमाल रासो के रचनाकार जगनिक माने जाएँगे। याद रखना, यहाँ पर आ जाते रासक छंद में कितनी मात्राएँ होती हैं? रासक छंद में कितनी मात्राएँ होती हैं? जल्दी से बताओ। रासक छंद में कितनी मात्राएँ होती हैं? सभी लोग बताएँगे। कितनी मात्राएँ होती हैं रासक छंद में? 20, 29, 25 या फिर दोस्तों 31 सभी लोग बताएँगे। और मैं बता रहा हूँ कि आपको जो पूछा जा रहा है कमेंट आपका वो ही आना चाहिए, है ना? अगर आप इगड़ तिगड़ कहीं और दूसरा कमेंट कर रहे हैं, ब्लॉक कर दिया जाएगा, आप कभी वीडियो नहीं देख पाओगे, कमेंट नहीं कर पाओगे, है ना? इसलिए बहुत अच्छे से जितने भी हमारे साथी हैं पढ़ाई पर ध्यान दें। अगर इगड़ तिगड़ की बातें भी हो रही हैं तो ब्लॉक, सीधा ब्लॉक, मुझे बिल्कुल भी नहीं दिखाना ऐसे लोगों को जो यहाँ पढ़ने नहीं आते, सिर्फ़ बात करने आते हैं, ठीक है? स्पष्ट सुन लें बिल्कुल भी। रासक छंद में कितनी मात्राएँ होती, क्योंकि मैं भी अनर्गल बातें नहीं करना चाहता यहाँ वहाँ की, इसलिए मैं किसी की देखना भी नहीं चाहता, सिर्फ़ आपको कमेंट बताना है, आपको पढ़ना है, ठीक है? तो यहाँ पर आपको पता होनी चाहिए बी नंबर यानी कि टू नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। रासक छंद में कितनी मात्राएँ होती हैं? उनतीस मात्राएँ होती हैं। टू नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, है ना? अगला क्वेश्चन है, विजयपाल रासो किस भाषा में लिखा गया? विजयपाल रासो किस भाषा में लिखा गया, ये आपको चयन करना है। सभी लोग बताएँ, डिंगल में, पिंगल में, अपभ्रंश में या फिर प्राकृत में? प्राकृत में। यहाँ पर चौदह का आंसर आपको चयन करना है। विजयपाल रासो किस भाषा में लिखा गया? चौदह का आंसर आपको चयन करना है, ठीक है? डिंगल में लिखा गया, पिंगल, अपभ्रंश या फिर प्राकृत में लिखा गया, सभी लोग बताएँ। चौदह का आंसर आपको चयन करना है और चौदह में आपका बिल्कुल सही आंसर जो चला जाएगा, विजयपाल रासो किस भाषा में लिखा गया ये आपको बताना है और आंसर हो जाएगा आपका क्या? अपभ्रंश। विजयपाल रासो, विजयपाल रासो आपको पता है, विजयपाल रासो अपभ्रंश यानी कि तीन नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, तीन नंबर आपका सही हो जाएगा, अपभ्रंश में लिखा गया। विजयपाल रासो के बताइए, विजयपाल रासो के रचनाकार कौन है? फटाक से आपको चयन करना है, एक बार लाइक करना है, शेयर करना अपने मित्रों तक, और दोस्तों बने रहना इसी प्रकार से लाइक शेयर करना, जितना आप पढ़ोगे उतना हम पढ़ाने को तैयार हैं, लेकिन आपकी भाषा, आपके संस्कार, आपके आदर्श मुझे दिखना चाहिए। यहां पर बहुत सारे ऐसे साथी आते हैं जो बहुत अच्छे हैं, बहुत सभ्य हैं और सभी लोग अच्छे हैं। एक दो व्यक्ति कभी-कभी आते हैं तो दस परसेंट लोग ऐसे होते हैं जिनकी सोच नकारात्मक। हमारे जितने भी साथी हैं और जो आगे बढ़ना चाहते हैं, वास्तव में हम उनका पूरा साथ देंगे। और आप भी दोस्तों इसी प्रकार से सभ्यता बनाए रखें। अपना जो परिचय है अपने कमेंट के माध्यम से दीजिए कि सर हम भी सभ्य हैं, आप सभ्य हैं तो हम भी सभ्य हैं, और हमारे जितने साथी हैं सभी बहुत अच्छे से पढ़ें। जितना पढ़ोगे उतना पढ़ाएँगे। और कितनी किताबों को मैंने कंप्लीट करवा दिया आप लोगों के लिए। विजयपाल रासो किस भाषा में लिखा गया?
और उत्तर हो जाएगा दोस्तों अपभ्रंश से। लेकिन विजयपाल रासो के रचनाकार कौन है? दलपति विजय। दलपति विजय आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, दलपति विजय, है ना। तो इनको आपको याद करना है, ठीक है। सॉरी, विजयपाल रासो दलपति विजय नहीं, सॉरी सॉरी सॉरी, ये नल्ल सिंह की रचना है दोस्तों, नल्ल सिंह की रचना है, मैंने आपको याद भी करवाया था, नल्ल सिंह की रचना है, इसको आप याद रख लेना, है ना। मैंने याद करवाया था कि आपको अगर विजय प्राप्त करनी है, विजय प्राप्त करनी है तो आपको क्या करना है, नल उखाड़ देना। आपने सनी देओल वाला मैंने डायलॉग आपको बताया था ना, है ना, गाना सुना ने सभी लोगों ने, कहीं फिर आ, जाने वाले नहीं फिर आने वाले, सुना है सभी लोगों ने। तो ये दोस्तों विजयपाल रासो ये नल्ल सिंह की रचना मानी जाती है, नल्ल सिंह की, ठीक है, इसको आपको याद रख लेना है। अब यहां पर आते हैं, नल्ल सिंह आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। ऐसे रासो ग्रंथ के रचनाकार का नाम बताइए जिसकी रचना दोस्तों अजमेर के शासक से संबंधित है। सभी लोग बताएं, जल्दी से बताएंगे, फटाक से बताएं। ऐसे रासो ग्रंथ के रचनाकार का नाम बताइए जिसकी रचना, जिसकी रचना, जल्दी से बताओ, उत्तर क्या हो जाएगा यहां पर, है ना। और ऐसे रासो ग्रंथ के रचनाकार का नाम बताना है जिसकी रचना अजमेर के शासक से संबंधित। कई बार क्वेश्चन पूछा गया दोस्तों, अजमेर के शासक से संबंधित। और वो रचना कौन सी है, वो रचना कौन सी है दोस्तों, वो रचना है आपकी बीसल देव रासो। कौन सी है? बीसल देव रासो, अजमेर के शासक से संबंधित है, है ना। और अजमेर के शासक से संबंधित है बीसल देव रासो जो रचना है। और दोस्तों इसके रचनाकार कौन है? बोले सर नरपति नाल। कौन माने जाते हैं? नरपति नाल माने जाते हैं। बहुत बढ़िया आंसर सभी लोगों का बिल्कुल सही है, है ना। इनको आपको याद रख लेना दोस्तों। ये दलपति विजय जो रचना है, ये दलपति विजय, ये रचना खुमाण रासो की, ये दलपति विजय जो रचना है दोस्तों, सॉरी खुमाण रासो जो रचना है, खुमाण रासो, ये दलपति विजय की रचना है। खुमाण रासो दलपति विजय की, खुमाण रासो दलपति विजय की रचना है। बीसल देव रासो नरपति नाल की रचना है। नल्ल सिंह की दोस्तों विजयपाल रासो है, ठीक है। और मधुकर कवि की आपको पता ही है कौन सी है, कौन सी है मधुकर कवि की, बताइए। मधुकर कवि की रचना आपको बताना है, जल्दी से बताओ मधुकर कवि की रचना कौन सी है। अगला क्वेश्चन, संदेश रासक किसकी रचना है? संदेश रासक किसकी रचना है, सभी लोगों को बताना। राम मूरत जी बहुत प्यार करते यार आप लोगों से, बहुत बहुत वाला करते हैं, इसलिए तो मैं पूरी जी जान से मेहनत करता हूं। संदेश रासक किसकी रचना है ये आपको बताना है, जल्दी से बताओ। संदेश रासक किसकी रचना है बताओ, दामोदर पंडित की, रोड़ा, विद्यापति या फिर अब्दुल रहमान। संदेश रासक किसकी रचना है आपको चयन करना है, बताइए।
जय मयंक जस चंद्रिका ये किसकी रचना है? जय मयंक जस चंद्रिका बताइए, जय मयंक जस चंद्रिका इसके रचनाकार कौन है और संदेश रासक ये किसकी रचना है? तो आपसे अगर कभी संदेश रासक पूछा जाए दोस्तों, इसके बारे में अब हम चर्चा करेंगे संदेश रासक के बारे में। संदेश रासक ये जो ग्रंथ है दोस्तों, ये किसकी रचना आपसे पूछा जाए तो ये रचना है अब्दुल रहमान की। अपन ने पढ़ा है कि पहले क्या होता था, कबूतर से संदेश चिट्ठी बांध देते थे और दोस्तों ले जाते थे, है ना। लेकिन अब दूर नहीं संदेश भेजना, अब दूर नहीं संदेश भेजना, अब दूर नहीं संदेश भेजना, तो संदेश से संदेश रासक और अब्दुल रहमान, है ना। जय मयंक जस चंद्रिका मधुकर कवि की रचना है दोस्तों, इसको आपको याद करना है। अब यहां पर आपको बताना है सबसे बड़ी बात जो है कि आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने हिंदी का प्रथम जो कवि माना है वो किसको मा, किसको माना है, प्रथम रचना और प्रथम कवि किसे माना है, जल्दी से बताइए। हजारी प्रसाद द्विवेदी ने हिंदी की प्रथम रचना और कवि किसे माना है, ये आपको बताना है। जल्दी से लिखिए फटाक से। बहुत बढ़िया आंसर आया है यहां पर, है ना। और इस संदेश रासक के बारे में दोस्तों आपको पता है कि इसे आदिकाल का मेघदूत कहा जाता है। संदेश रासक को आदिकाल का मेघदूत कहा जाता है, आदिकाल का मेघदूत कहा जाता है। और ये क्या है, है ना, ये क्या है संदेश रासक, ये खंड काव्य है। ये क्या है, खंड काव्य है। इसको याद रखेंगे, संदेश रासक क्या है, खंड काव्य। और आपको पता है कि आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने हिंदी का प्रथम, हिंदी का प्रथम जो कवि माना है वो अब्दुल रहमान को, और इनकी रचना दोस्तों संदेश रासक को प्रथम रचना माना है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। हिंदी आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने, याद रख लेना, ठीक है, इनको याद रखेंगे, हजारी प्रसाद द्विवेदी ने माना है दोस्तों संदेश रासक को, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहां पर आते हैं, अगला पढ़ते हैं यहां पर, ठीक है। अगला आपको बताना राउल बेल किसकी रचना है, जल्दी से बताओ, राउल बेल किसकी रचना है, बताइए, राउल बेल किसकी रचना है, राउल बेल किसकी रचना है। बहुत सारे लोग सत्यवती कथा, ये सत्यवती कथा में कंफ्यूज ना हो, सत्यवती कथा ये प्रथम रचना नहीं है हिंदी की, है ना। तो यहां पर राउल बेल किसकी रचना, ये पूछ लिया गया आपसे। ये शिलांकित कृति मानी जाती है दोस्तों। ये मालवा क्षेत्र है, कहां पर है मालवा क्षेत्र, मध्य प्रदेश में मालवा क्षेत्र है। यहां पर कौन सी बोली बोली जाती है, मालब, मालवी बोली जाती है। अब मालवी आई है तो मालवी के बारे में भी अपन चर्चा करेंगे। फिलहाल राउल बेल आपको बताना है, शिलांकित कृति है राउल बेल, इसके रचनाकार आपको पता है, बोले सर रोड़ा कवि इसके रचनाकार हैं, बिल्कुल सही है। लेकिन अब आपको बताना है कि मालवी जो भाषा है ये किस, किस दोस्तों आपको बताना है किस भाषा से संबंधित है, ये आपको बताना है, किस बोली से संबंधित है, किस भाषा से संबंधित है मालवी। मालवी जो बोली है ये किस भाषा से संबंधित है, जल्दी बताओ, किसकी दोस्तों बोली मानी जाती है ये बताओ। मालवी, फटाक से आपको बताना है, मालवी की जब बात आई है, और मालवी दोस्तों मालवा में भी बोली जाती है, और मालवा कहाँ है? मध्य प्रदेश का जो इंदौर, उज्जैन, ये वाला जो क्षेत्र होता है दोस्तों, ये मालवा क्षेत्र कहलाता है, है ना। तो आपको याद रख लेना मालवा क्षेत्र। और यहां पर आपको पता होना चाहिए कि ये जो मालवी भाषा है ये राजस्थानी हिंदी, कौन सी? राजस्थानी हिंदी से संबंधित है। अब आपको कमेंट में राजस्थानी हिंदी से संबंधित, राजस्थानी हिंदी से संबंधित जो बोलियां हैं उन पूरी बोलियों के नाम लिखना है। जल्दी से लिखो कमेंट में, राजस्थानी हिंदी से संबंधित जो बोलियां हैं उनको कमेंट में आपको लिखना है। फटाक से लिखिए सभी लोग। और जिन भी साथियों को वीडियो को लाइक करना है वो लाइक जरूर कर लें अपने मन से। और जिन भी साथियों ने self study classes app download नहीं किया वो ऐप को जरूर डाउनलोड कर लें दोस्तों। मस्ती से पढ़ाएंगे अब हमें आप लोगों को। मैंने दोस्तों आपको बहुत सारी पुस्तकों को पढ़ा दिया, घटना चक्र को पढ़ा दिया, है ना, उपकार की बुक को पढ़ा दिया दोस्तों, और आपको यूथ कंपटीशन की बुक को भी पढ़ा दिया, है ना, बहुत सारी चीजें पढ़ा दी। अब बहुत ही स्पेशल सीजन आपका आने वाला है, जिन भी साथियों को कोर्स में एडमिशन लेना, अब आपका एग्जाम रुकेगा नहीं तो आपको भी नहीं रुकना है, है ना। राजा मुंज को पुरानी हिंदी का प्रथम कवि किसने माना? इतना अच्छा क्वेश्चन यहां पर आया है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। यहां पर आपको बताना है राजा मुंज, राजा मुंज को, मुंज को किसने माना है, किसने माना है? जल्दी से कमेंट आया बहुत सारे लोगों का, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, है ना, बिल्कुल राइट आंसर आया है। मेवाती, मालवी, जयपुरी, है ना, आपने यहां पर पढ़ लिया दोस्तों, मेवाती, मालवी, मालवी, जयपुरी, जयपुरी और मारवाड़ी। आपको जयपुरी के बाद याद रख लेना, इसे ढूंढाड़ी बोली भी कहा जाता है, ढूंढाड़ी, है ना, ढूंढाड़ी। जयपुरी को क्या कहा जाता है? ढूंढाड़ी बोली भी कहा जाता है दोस्तों, याद रखना। और राजा मुंज को पुरानी हिंदी का प्रथम कवि जो माना है वो माना है किसने? चंद्रधर शर्मा गुलेरी। चंद्रधर शर्मा गुलेरी। गुलेरी जी के बारे में अपन पढ़ते हैं दोस्तों कि गुलेरी जी ने बहुत बढ़िया तीन कहानियां लिखी। कौन कौन सी लिखी? एक तो बोले सर उसने कहा था, उसने कहा था, ठीक है। दूसरा फिर आपने पढ़ा कि सर एक तो इनका कौन सा है, बुद्धू का कांटा है, उसने कहा था, और सुखमय जीवन, तीन कहानियां इन्होंने लिखा। और जयपुरी को ढूंढाड़ी भी कहा जाता है, याद रख लेना, एक कई बार पूछा गया ढूंढाड़ी, ठीक है। अगला क्वेश्चन, देसिल बैना सबजन मिठ्ठा किसकी पंक्ति है? मैंने कई बार आपको पढ़ाया, देसिल बैना सबजन मिठ्ठा पंक्ति के रचनाकार कौन माने जाते हैं? सभी लोग लाइक जरूर करना दोस्तों। ये क्लास 9 बजे होती है अपनी, और 9 बजे इसी प्रकार से अब क्लास चलेगी। महत्वपूर्ण प्रश्नों पर अपन चर्चा करते हुए आगे बढ़ेंगे, ठीक है। देसिल बैना सबजन मिठ्ठा किसकी पंक्ति मानी जाती है? उत्तर क्या हो जाएगा? मैंने कई बार आपको बताया है कि मिठ्ठा मिठ्ठा बोल थारो काए बिगड़े, काए बिगड़े थारो काए बिगड़े, है ना। यहां पर अपन ने मिठ्ठा को पकड़ा था, बोले सर ये मिठ्ठा आया यहां पर, और मिठ्ठा मिठ्ठा वो ही बोलता है जिसके अंदर विद्या होती है। जिसके अंदर क्या होती है? विद्या होती है। जो गमार होते हैं, जिनके अंदर विद्या नहीं होती दोस्तों, वो मिठ्ठा मिठ्ठा नहीं बोलते, है ना। इनको आपको याद रख लेना। बोले सर विद्या होती है जिसके अंदर, वो मिठ्ठा मिठ्ठा बोलते हैं। अपनी क्लास के सभी लोग मिठ्ठा मिठ्ठा बोलते हैं, अच्छा लगता है, है ना। और यहां पर मिठ्ठा मिठ्ठा बोल थारो काय बिगड़े, ये विद्यापति जी की पंक्ति मानी जाती है। और आप लोगों ने बिल्कुल सही आंसर बताया। अगला क्वेश्चन, भोला शंकर व्यास ने हिंदी के आरंभिक रूप को क्या कहा है? भोला शंकर व्यास ने हिंदी के आरंभिक रूप को क्या कहा है? बहुत अच्छा क्वेश्चन आया है। भोला शंकर व्यास ने हिंदी के आरंभिक रूप को क्या कहा? इसे अपभ्रंश कहा, इसे अवहट्ट कहा है, इसे हिन-, पुरानी हिंदी कहा है, या इसे प्राकृत कहा है? जल्दी से बताइए। भोला शंकर व्यास का जल्दी से आपको चयन करना है। अच्छा क्वेश्चन आया है, उत्तर यहां पर क्या हो जाएगा बताइए। भोला शंकर व्यास ने हिंदी के आरंभिक रूप को क्या कहा है? आरंभिक रूप को क्या कहा है? थोड़ा सा कठिन प्रश्न, लेकिन बहुत अच्छा क्वेश्चन है, जिनने पढ़ा है वो आराम से उत्तर इसका बताएंगे और आपका उत्तर हो जाएगा भोला शंकर व्यास। और भोला शंकर व्यास बोले हट, अब हट, अब हट, अब हट दोस्तों, है ना। इसको याद रख लेना। और आपको पता है कि अगर आपके पास कोई भी दुख दर्द हो, कोई भी कुछ हो, कोई भी प्रॉब्लम हो, आप जाते हो किसके पास? भोला शंकर के पास जाते हो और भोला शंकर करते हैं बोले अब हट, अब हट, बोले दर्द अब हट, है ना। और जो भी समस्याएं हैं अब हट, है ना। तो ये भोला शंकर जी ने अब हट कहा दोस्तों। टू नंबर आपका बिल्कुल सही। कीर्ति पताका आ गई है, कीर्ति पताका रचना कई बार आपने पढ़ा है और फिर से आपसे मैं पूछ रहा हूं, पढ़ चुके हो आप लोग बहुत अच्छे से। कीर्ति पताका किसकी रचना है? साथ ही इसकी दोस्तों भाषा भी आप लोग बता देना। आपको कई बार पढ़ना है इन रचनाओं को, पढ़ते पढ़ते ऐसा लगने लगे कि सर ये रचनाएं तो सारी रट गई हैं, रट गई हैं, तब दोस्तों है ना बहुत फिर भी पढ़ना है, पढ़ना नहीं छोड़ना। कीर्ति पताका किसकी रचना है? कीर्ति पताका आपको बताना है। मैं दोस्तों बहुत सारी रचनाएं मुझे याद हैं, लेकिन कभी-कभी जब बीच में गैप लग जाता या पढ़ू ना तो रचनाओं में क्या हो जाता, डाउट्स, ये सही है कि गलत है। तो आपको अध्ययन जब क्रम निरंतर रहेगा तो उसमें वो हो जाता है, है ना। मैं भी बता रहा हूं, मुझे भी कभी-कभी गड़बड़ लगने लगता है, है ना। इसलिए अध्ययन करना है निरंतर। अध्ययन अगर छूटा तो गड़बड़ हो जाता फिर, ठीक है। तो कीर्ति पताका के रचनाकार बोले सर कीर्ति पताका विद्यापति। कीर्ति पताका के रचनाकार कौन है? विद्यापति माने जाते हैं। इनको आपको याद रख लेना, कीर्ति पताका के रचनाकार विद्यापति, ठीक है। विद्यापति सभी को पता है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, है ना। आसगु कवि की रचना एक आपको बताना है। एक क्वेश्चन आपके लिए भी पूछ रहे हैं, जब से तो मैं ही पूछ रहा हूं अपने हिसाब से, लेकिन आसगु कवि की रचना कौन सी है आपने कई बार पता है, बिना ऑप्शन के बताना है।
आसगु या आसुग भी कहीं कहीं आपको लिखा मिल जाएगा, कंफ्यूज नहीं होना, वो आसगु ही है, है ना। बताइए इनकी कौन सी रचना है जो बहुत प्रसिद्ध है, कौन सी है बताइए। विद्यापति की कीर्ति पता, कीर्ति लता का इनकी भाषा अवहट्ट मानी जाती है दोस्तों। आसगु कवि की रचना आपको चयन करना है, जल्दी से बताइए आसगु कवि की रचना कौन सी है। और अधिकांश लोगों ने बताया है, है ना, अव्यक्त कुमार जी, पूर्ति जी, बताइए। तनु जी, चंदन वाला रास, बहुत बढ़िया आंसर बताया आप लोगों ने, है ना। बोले सर आज तो कुछ खाकर आए हैं। चंदन वाला रास आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, चंदन वाला रास, चंदन वाला रास, है ना। बोले अपन यहां पर आस शब्द आया, जब आप मंदिर जाते हो तो मंदिर जाते हो तो आपकी चंदन की आस होती है कि कहीं पुजारी मुझे चंदन लगा देते, ऐसे ही होता ना, मंदिर जब आप जाते हो तो एक इच्छा होती है आपके अंदर कि मैं जब मंदिर आया हूं तो मुझे भी चंदन लगनी चाहिए, है ना। तो बोले चंदन की आस, चंदन की क्या आस, तो आस से आसगु और चंदन से चंदन वाला रास, इनको याद करते जाना है, आगे बढ़ते जाना है, लाइक करते जाना है। आचार्य किशोरी दास वाजपेयी ने अपभ्रंश को क्या कहा है? आचार्य किशोरी दास वाजपेयी, किशोरी दास वाजपेयी, इनके बारे में एक बहुत ही महत्वपूर्ण कथन है दोस्तों, जो कई बार क्वेश्चन पूछा गया। आचार्य किशोरी दास वाजपेयी ने अपभ्रंश को क्या कहा? अपभ्रंश को क्या कहा बताइए। किशोरी दास वाजपेयी ने अपभ्रंश को क्या क्या? हड़ाड़ा भाषा, प्राकृत, अवहट्ट या फिर देश भाषा। जल्दी से बताना है। मंजू यादव जी लाइव है, लाइव है, है ना। आचार्य किशोरीदास वाजपेयी ने अपभ्रंश को क्या कहा है? 22 का आंसर आपको चयन करना है, बताइए। 22 और 22 में आपका सही आंसर जो चला जाता है कि सर आचार्य किशोरीदास वाजपेयी ने अपभ्रंश को क्या कहा, अपभ्रंश को क्या कहा है? तो बोले सर ड़ा ड़ा भाषा, ड़ा ड़ा भाषा, यानी कि आपका जो एक नंबर है वो बिल्कुल सही है, एक नंबर आपका ड़ाड़ा भाषा सही हो जाता है। और किशोरी दास वाजपेयी के बारे में जो एक सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न आता है वो कौन बता रहा है सबसे पहले, वो मैं देख रहा हूं, जल्दी से बताइए। किशोरी दास वाजपेयी, आचार्य किशोरी दास वाजपेयी, जल्दी से बताओ, है ना, जल्दी जल्दी बताना है। आचार्य किशोरी दास वाजपेयी का एक जो सबसे महत्वपूर्ण कथन, ये सबसे महत्वपूर्ण जो प्रश्न आता है वो कौन सा प्रश्न आता है, सभी को याद होनी चाहिए, प्रश्न तक याद होनी चाहिए, है ना। और जब प्रश्न याद हो जाते हैं तो बोले कोई भी एग्जाम पूछ ले, है ना। तो यहां पर आपका बिल्कुल सही आंसर आचार्य किशोरी दास वाजपेयी ने अपभ्रंश को क्या कहा, कमेंट में लिखना है। कौन बता रहा है, कौन बता रहा है आरव जी बताइए किशोरी दास वाजपेयी के बारे में।
बहुत बढ़िया आंसर आया है, है ना, बहुत बढ़िया शैलेश जी, जया राजपूत, तनु जी, बहुत बढ़िया। इन्हें हिंदी का पाणिनि कहा जाता है दोस्तों, हिंदी का पाणिनि कहा जाता है, याद रख लेना। हिंदी का पाणिनि किसे कहा जाता है? बोले सर किशोरी दास वाजपेयी को, किशोरी दास वाजपेयी को कहा जाता है, इनको आपको याद रख लेना, है ना। और हिंदी व्याकरण का पाणिनि कहा जाता है दोस्तों, है ना, हिंदी व्याकरण का पाणिनि कहा जाता है कामता प्रसाद गुरु को, कामता प्रसाद गुरु को हिंदी व्याकरण का पाणिनि, और हिंदी का व्याकरण पाणिनि दोस्तों किशोरी दास वाजपेयी को। अगर कभी ऐसा दोस्तों आपकी सिचुएशन बन जाए कि कभी पेपर में ऐसा क्वेश्चन आ जाए कि हिंदी व्याकरण का पाणिनि किसे कहा जाता है और आपके ऑप्शन में अगर कामता प्रसाद गुरु नहीं है तो आपको किशोरी दास वाजपेयी लगाना है, ठीक है। हिंदी व्याकरण का पाणिनि किसे कहा जाता है और ऑप्शन में कामता प्रसाद गुरु अगर नहीं है तो आपको संकोच नहीं करना, किशोरी दास वाजपेयी लगा के आ जाना है, ठीक है। बहुत बढ़िया। तो सभी लोगों ने इतने अच्छे से पढ़ा दोस्तों, मजा आ गया। और इसी प्रकार से क्लास अटेंड करते रहें। ये 2020 टेस्ट सीरीज जो आप लोगों की लॉन्च की गई है, बिल्कुल फ्री की गई है सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप पर। तो इसमें 2020 टेस्ट सीरीज में आप बिल्कुल फ्री में इसमें भाग ले सकते हैं। सप्ताह में दो दिन ये टेस्ट सीरीज होती है, रविवार और गुरुवार को, ठीक है। और साथ ही जिन भी साथियों को पेड कोर्स में एडमिशन लेना है तो चतुर्थ बैच स्टार्ट होने वाला है। ऑलरेडी तीन बैच चल रहे हैं जो कि बिल्कुल फुलम फुल है, है ना। और चतुर्थ बैच स्टार्ट होने वाला है दोस्तों एक जुलाई से। एक जुलाई से जिनको भी चतुर्थ बैच में एडमिशन लेना है वो पढ़ सकते हैं। बहुत बढ़िया, बिल्कुल शुरुआत से पढ़ाया जाएगा। और उसके पहले 21 जून से एक निचोड़ क्लास स्टार्ट होने वाली है पैड वालों के लिए। और वो क्लास ऐसी स्टार्ट होने वाली है कि हिंदी में क्या-क्या पूछा जाता है जिसका निचोड़ पूरा रहेगा, है ना। पूरा हिंदी साहित्य के इतिहास से लेकर के एकांकी तक पूरा दोस्तों निचोड़ निचोड़ क्वेश्चन आपको पढ़ाए जाएंगे। वन लाइनर फैक्ट आपको बताए जाएंगे कि कौन कौन से क्वेश्चन आते हैं, आपको कितना पढ़ने की जरूरत है और इन चीजों को रट मारिए, ठीक है। इस प्रकार से तो बहुत सारी चीजें आपको यहां पर मिलने वाली हैं, इनको छोड़ना नहीं है। और ये सबसे बड़ी बात तो दोस्तों की सबसे अच्छा और सबसे सस्ता कोर्स आपको मिलने वाला, आपको तीन चार हजार पांच हजार कोर्स में फीस बिल्कुल भी नहीं देना, है ना। आपके लिए जब इतनी सारी सुविधाएं, जहां पर टेस्ट भी उपलब्ध हैं, जहां पर ट्रिकी वीडियो भी उपलब्ध है, जहां पर दोस्तों डाउट्स भी क्लियर किए जाते हैं, जहां पर आपके लिए रिकॉर्डेड कोर्स भी है, जिनको लाइव क्लास अटेंड नहीं कर पाते वो रिकॉर्ड, रिकॉर्डेड कोर्स से पढ़िए, जो रिकॉर्डेड कोर्स से नहीं पढ़ना लाइव क्लास से पढ़ना तो लाइव क्लास से पढ़िए। सर्व सुविधा है ना, ग्रुप डिस्कशन, एक एक चीज आपकी दोस्तों, है ना। तो जिन भी उदय यादव जी, महेश जी, निरुपम जी, महिमा, महीना, मनीषा जी, है ना, सबीना जी, याचना जी, और जिसको जैसा लगता है पढ़ाई करिए। और पढ़ाई को दोस्तों आप क्या नहीं समझिए कि कमजोर नहीं समझिए, पेपर कब होगा ये बिल्कुल भी ना समझिए, पेपर जल्दी ही होगा, है ना। तो इसको आपको याद रख लेना है।
है ना, आकाश जी, प्रिया, श्याम पंडित, अवनीता जी, रेखा जी, डॉली, फैक्ट क्रिएशन, सतीश जी, ठीक है, और यहाँ पर मीनू जी, लालदास जी, हिमानी जी, याचना, बीनू जी, मनीषा, अरुण जी, राम मूरत जी, साक्षी जी, आकाश जी, अरुण जी, प्रमिला जी, लता देवी जी, ज्योति सिंह जी, हरिओम जी, ठीक है, मेघा जी, सरोज जी, प्रदीप जी, मीनाक्षी, तनु जी, शर्मिला, लता जी, सुनील शाश्वत पांडे जी, अनिल कुमार जी। धन्यवाद सभी साथियों को। पढ़ते रहिए भाइयों, जहां भी आपको कंटेंट मिले, मैं बिल्कुल भी नहीं बोलता कि आप मेरे ही वीडियो देखें, जहां पर आपको अच्छा मटेरियल मिले बहुत अच्छे से पढ़िए सभी लोग, है ना, जहां जहां भी आपको मिले सब कुछ पढ़िए, मेरे यहां भी पढ़िए, जहां भी मिले लेकिन पढ़िए आप लोग। मैं जितना सहयोग करने को बनेगा मैं आप लोगों का सहयोग करूंगा पूरा। जिनको कोर्स में एडमिशन लेना वो कोर्स में एडमिशन लेकर के अध्ययन करें, वीडियो को लाइक करें और दोस्तों इसी प्रकार से अध्ययन करते रहें। मैं हमेशा आप लोगों के साथ हूं, ठीक है, और अध्ययन करते रहें। मंजू जी, देवांशी जी, ठीक है, आज के इस वीडियो के लिए साथियों इतना ही है ना, जितना मैं आप लोगों के लिए कर पाऊंगा उतने लिए, उतना करने के लिए मैं भी अपने आप को धन्य समझूंगा कि मैंने आप लोगों के लिए कुछ तो किया है, आपकी सफलता के लिए मैंने भी तो कुछ किया है। आप लोग भी मुझे याद करेंगे कि सर ने मुझे कुछ तो सिखाया था, कुछ तो पढ़ाया था, ठीक है। पढ़ते रहिए, मेरा उद्देश्य यही है कि आप लोग पढ़ें, ठीक है। बहुत बढ़िया, जय हिंद सभी।